Good morning children आज में आपको संस्कीत में लट लकार के अंधर गर संस्कीत में बार बना सिखाऊंगी तो देखें सबसे परएंब दिखते हैं लट लकार तो लट लकार का त conception होता है जिस वाध के अंध में तामू ठीमू ते हैं इत्यादी रहते हैं तो वह वाकि लट लगार के वाकि होते हैं चलिए अब मैं बताऊंगे आपको कि इसमें संस्क्रिप के मैंनमाल हम कैसे करते हैं तो संस्क्रिप का इन बात करने के लिए सबसे पहले हम हमें कुछ चीरों की जानकारी होनी चाहिए तो सबसे पहले हम देखे हैं लट लगार, तो लट लगार का रूप जैसे मैंने पीछली वीडियो में ही आपको बताया था, कि उसका रूप ऐसे चलता है, ती तह अनिती, सी था था, आमी आवा, आमा, चीक है, तो ये पर्थम पुरूस के इंतर करता हैंगे, ये मर्थम पु पुरूस के करता सह, सह मतलब होता है वहत, या इसके अंतर कर कोई नाम भी आ सकता है, किसी एक वित्ती का नाम इसमें आ सकता है, और इसमें होता है सा, तो सा जो है, वह इसलिंग के लिए यूज होता है, अब तो बचल में हैं तो, तो मतलब होता है वे बोलो, बहु बचल म तुम का हिंदी होता है तुम, दू बचर में इवाम, इवाम का हिंदी होता है तुम दोनो, वह बचर में यूयम, तो यूयम का तुम सर या तुम लोग, अब उत्तम पुरुस, एक बचर में अहम, अहम मक्का हिंदी होता है मैं, दू बचर में आवाम, आवाम का हिंदी होता ह हम लोगों अब बहुत बश्रमें वयम कर हिंदी होता है हमसाया हम लोग ठीक है तो इनकी जयर का लिए हमें पोनी चाहिए तब आप संस्कीट पहनुबाद कर सबोगी अब देखें इसके अंतरद में बताती हूं कि संस्कीट करें तो सबसे पहला है वह जाता है तो वह जाता है तो हम देखेंगे यहां पर सबसे पहले देखेंगे कि वह जो होना है तो यहां पर लिखागा है वह का संस्कित होता है सर तो हम यहां पर लिख देंगे सर तीक है अब जाता जाता का संस्कित होता है तब हम देखेंगे सबसे पहले करता तो करता जिस पूरूस और जिस वचन का होता है वही उसी में हम देखेंगे कि क्रिया उसी वचन और उसी पूरूस का हम देखेंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे हैं तो सर्थ है उसका संस्कीत होता है अब हम सहर देखेंगे कि कौन से पुरूस और कौन से वचल का है तो सहर जो है वो पर्थरों पुरूस और एक वचल का है ठीक है तो पर्थरों पुरूस एक वचल का है तो हम क्रिया भी इसमें देखें लगाएंगे तो इसके आगे अगर हम गच्छ लगा देंगे तो क्या बुन जाएगा गच्छती तो सर गच्छती चीक है अब दूसर देखते हैं तुम दोनों खाते हो तो तुम दोनों का संस्क्रीट देखें हम तुम दोनों का संस्क्रीट होता है युवाम तो यहां हम लिखेंगे युवाम ठीक है अब हम भी देखेंगे कि तुम दोनों कौन से बच्छन और कौन से पुरूस में है तो तुम दोनों मध्यम पुरूस और द्यूबच्छन का है मध्याम पुरूस द्यूबचर में युवाम है तो इसे भी हम देखेंगे मध्याम पुरूस द्यूबचर तो इदू बुचर में है थब अब क्या है? खाने का संस्कित होता है खाद ठीक है? खाद अब यहाँ लगा थब क्या आगे हमें लगाना है? खाद तो क्या बन जाए रहा? खाद थब ठीक है? तो युवाम खाद थब ठीक है? अब है नेक्स्ट तुम सब करते हो तो पढ़ने का इसमें होता है संस्कित पढ़ ठीक है? तुम सब तुम सब का संस्कित यहाँ देखिए तुम सब तुम की जा है तो तुम सब तुम सब का होता है यूयम तो यहाँ पर सबसे परे लिग लेना है यूयम ठीक है अब हम यहाँ देखेंगे यूयम कौँ से पुरूस और कौँ से बचल का है तो यूयम देखेंगे यह है यूयम तो यूयम है मध्धाम पुरूस बहु बचल ठीक है यूयम मध्धाम पुरूस बहु बचल का है तो यहां भी हम देखेंगे मध्यम पुरूस बहुबचन तो मध्यम पुरूस बहुबचन में थब ठीक है? अब उसके आगे हम क्रिया अगर पठ क्रिया जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा? पठत तो यूयम पठत ठीक है? अब चलिए नेक्स है मैं नास्ता हूँ नास्ते का संस्कित होता है निर्ट ठीक है? तो मैं मैं का संस्कित यहां देखिए मैं का संस्कित होता है अहम तो यह हमें लिख रहा है अहम ठीक है? अब नास्ते का है निर्ट तो अहम हम देखेंगे, अहम जो है, वो पुरूस में है उत्तम पुरूस और वचर में है एक वचर, तो उत्तम पुरूस एक वचर में है तो उत्तम पुरूस एक वचर, तो उत्तम पुरूस एक वचर में है आमी, ठीक है, तो आमी है और नार्चे का संस्क्रित होता है ते क्रिया जोड़ते हैं, तो क्या बन जाता है? निर्थ्यामी तो अहम निर्थ्य और अ मी है, तो आगी मानता और मी बन रिया निर्थ्यामी प्रखेहरे? अब जैन्य राम का संस्क्रत क्या होगा? जैसे कि मैं नहीं हम आपको बताया कि पठर्था कुरूस एक बुच्चन में स ahor होता है यांकि Val या Sa Sa अम्लों कि Si Inne à आम यांनि किसी एक ngam के लिए लोग इसमें Sa के लगापे रखते हैं तो अगर Ram तो Ram का संस्क्रित होता है राम तो यहां लिखेंगे हम रामा चुकि राम एक पुलिंग है तो राम के सब्द में विशर्व लगेगा जैसा कि मैंने पता है था आपको पहले कि कोई पुलिंग सब्द होते हैं तो उसकी पहचान जैसे होती है कि उसके अंत में विशर्व होता है तो इसमें राम का संस्कित रामा हो गया अब देखता है तो देखने का संस्कित होता है पस्य ठीक है पस्य अब देखें राम किसमें हो आएगा तो यहां पर है किसी एक नाम को मैंने बो रहा था तो वो किसके अंतर रहता है पथम पुरूस एक बचन ठीक है पथम पुरूस ए पश्य क्रिया को ती में जोड़ दें तो क्या बन जाएगा पश्य ती पश्य ती ठीक है और आपको क्लियर हो गया होगा चलिए एक पर फिर से बता लिए जैसे हमें यह देखना है कि वर्व का संस्कित क्या होता है तो हम यहां देखेंगे वर्व का संस्कित क्या होता है तो वर्व का संस्कित होता है से तब हम देखेंगे कि वर्व किस पुरूस में और किस वचर में है तो यहां जैसे कि वर्व वर्व से तो से पर्थम पुरूस में है और एक वचर का है तो इसमें लट लकार में भी देख देखे तो तुम दोनों घाते हो तुम दोनों मध्याम-पुरूस तुम भचर में होता है तो यहाँ पर खाद अगर हम जोड़ देंगे तो क्या मज़ जाएगा खाद रखा यहाँ पर खाद जोड़ने से क्या मज़ जाएगा खाद रखा तो यहाँ हो जाएगा युवाम खाद रखा अब आप लोग ने यह समझ लिया होगा केसी जाज़माइबाद करसकते हैं, बस हमें ये देखना है, लेट लगा, रूफ वह हमें याद करना है, तो ये देखेंगे हम , कि करता, जिस भी पुूरुस और जिस वचनका होता है , तो कियां भी मी हम उसी पूरुस और उसी वचनका हम लेते हैं, कि टासिक bridge' अगे, थैंक यू